दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों ये जो plant आप देख रहे हैं यह arelia plant है। आज हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे आपके घर पर यह यदि plant है तो आप किस तरीके से इसका नया बेबी plant बना सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप यदि कटिंग करेंगे तो कौन सा मौसम में करेंगे जो सबसे अच्छा होगा, इसका जो रिजल्ट होता है सबसे अच्छा होता है बरसात के मौसम में। हम देखें हैं दोस्तों सबसे अच्छा रिजल्ट इसका होता है। या कोई भी plant यदि आप जुलाई, अगस्त, सितंबर इस तीन महीना के अंदर में यदि आप कटिंग कर रहे हैं तो उसका रिपोर्ट जो होगा आपका बहुत अच्छा होगा, रिजल्ट बहुत ही अच्छा होगा। और उसका जो मेन है रूट यानी कि जड़, जड़ यदि आएगा आपका सही तरीके से तो वो plant आपका मरेगा नहीं। और सबसे बड़ा बात है कि बरसात के पानी में वो एनर्जी होता है जो आप यदि अपने plant को लगा रहे हैं इस समय में तो वो plant यदि बारिश का पानी यदि उस पर पड़े तो वो बहुत ही जल्दी मिट्टी के अंदर में लग जाता है और वह हरा भरा हो जाता है और वो ख़राब नहीं होता है। दोस्तों होता क्या है, यदि हम लोग फरवरी महीना में यदि इसको कटिंग करते हैं, बसंत ऋतु में भी करते हैं, तो उस समय में थोड़ा बाद में गर्म पड़ने लगता है, तो plant को थोड़ा मतलब जड़ में लगाने के लिए उसका मिट्टी में जो पकड़ाएंगे उसके लिए थोड़ा शेड में रखने पड़ता है, छाया जगह पर रखने पड़ता है। किंतु अभी जो वर्षा का मौसम है उस समय में इस सब चीज़ का ज़रूरत नहीं पड़ता है। आप plant को लगाइए और बाहर में रख दीजिए, आपका plant लग जाएगा। तो दोस्तों हम वीडियो इस वजह से बना रहे हैं कि ये plant जो है मार्केट में थोड़ा कॉस्टली मिलता है और यदि आपके पास यह plant है तो आप किस तरीके से अपने plant से नया सा बेबी plant ग्रो करेंगे वो चीज़ हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। और दूसरा इसका आपका फ़ायदा होगा कि आपका जो पुराना जो पौधा है वो भी देखने में बहुत ही अच्छा हो जाएगा और फिर से वो नया इसमें ब्रांच आना चालू हो जाएगा और देखने में सही होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे plant को, और इसके बाद हम आपको एक महीना का इसका रिजल्ट हम आपको दिखाएंगे जो इस plant का जो कंडीशन है क्या है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर plant को जो एक महीना बाद इसका कंडीशन क्या है, वही पुराना वाला ही है और इसका पत्ता बिल्कुल हरा भरा हो गया। और समय समय पर इसको यदि कटिंग किया जाए, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का कट किया जाए तो इसका जो शेप होगा पूरा गोल हो जाएगा। और सेम इसी का जितना भी ब्रांच आप देखें हम जो कट किए थे उसी ब्रांच के लेकर के हम बालू में दिए हैं और बालू में देने के बाद उसका नया बेबी plant दोस्तों रेडी हो चुका है, जिसको हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पर मिट्टी के अंदर लगाएंगे उसको और सबसे पहले हम इसका रिजल्ट आपको दिखाएंगे जो इसके अंदर जड़ कितना अच्छा आया है। तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको तत्काल में थोड़ा दिखा दे रहे हैं कि इसका जो कटिंग लेंगे तो आपके पास यदि नया भी पौधा है तो आप कितना बड़ा लेंगे। यहाँ देख सकते हैं इस साइज़ का कटिंग लेना है और वहाँ पर लेकर के आपको मामूली सा कुछ नहीं लगता है। इसके अंदर में आपको कोई भी रूट हार्मोन्स देना है, कोई भी कंपनी का रूट हार्मोन्स हो, या यदि रूट हार्मोन्स नहीं है तो आप क्या करेंगे, आपके पास एलोवेरा है, पत्ता है उसका, जेल उसका जो होता है उसको लगाइए और उसको दे करके आप कहीं भी बालू में इसको लगा दीजिए, वो plant आपका लग जाएगा। दोस्तों, इसके अलावा जो एलोवेरा के अलावा जो होता है रूट हार्मोन्स का पावर होता है आपको सिनामन पाउडर में, तो इसको ब्रांच को थोड़ा हल्का पानी में थोड़ा हल्का भिगा लीजिए। भिगाने के बाद वो सिनामन पाउडर को थोड़ा इसमें लगाइए और उसमें बालू में लगा दीजिए, आपका plant जो है बिल्कुल हंड्रेड परसेंट होगा। दोस्तों, इसको होने में कितना समय लगता है, कटिंग को होने में कितना समय लगता है, ये बात का जानकारी रखना बहुत ही ज़रूरी है। इसका जड़ जो है पूरा अच्छा से आने में अभी बरसात के मौसम में आपको पूरा तीस से पैंतीस दिन लगता है, इससे ज़्यादा नहीं लगता है। इसके बाद आप मिट्टी में इसको लीजिए, मिट्टी, बालू और कंपोस्ट। और स्टार्टिंग में आपको पॉट जो है खूब ज़्यादा बड़ा पॉट नहीं लेना पड़ेगा। आप मेरा पॉट को देख सकते हैं, यहाँ पर चार इंची छः इंची यही दो वैरायटी का पॉट है और मिट्टी का पॉट है। दोस्तों, यदि आपके पास मिट्टी का पॉट नहीं है तो आप क्या करेंगे, आपके पास यदि पॉली बैग है जो ब्लैक वाला मार्केट में आता है, पॉली बैग छः इंची का या मान लीजिए चार इंच का, तो उस उसको भी आप ले करके पॉली बैग के अंदर में आप लगा सकते हैं। फिर जब आपका plant जब थोड़ा बड़ा होगा तो आप उसके बाद उसको आप लगा सकते हैं अपने बड़े गमले के अंदर में। तो दोस्तों, हम आपको दिखा दिए जिस तरीके से यहाँ बालू में हम लगाएँ, तो इसी तरीके से इसको हम कटिंग को लेकर के हम बालू में यहाँ पर लगाए हैं और इसका तीस से पैंतीस दिन हो चुका पूरा। दोस्तों, बरसात का मौसम है, अभी के मौसम में इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा होता है। यदि आप बसंत ऋतु में चाहते हैं बनाने के लिए इसको तो उस समय भी आप बना सकते हैं, किंतु शेड एरिया में आपको पूरा रखना पड़ेगा। और अभी बरसात के मौसम में कुछ शेड एरिया नहीं, यदि डायरेक्ट सनलाइट है, धूप का थोड़ा हो रहा है तो उस समय आप रख सकते हैं, नहीं तो इसको बाहर में ही रखिए, आपका plant बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यह रिजल्ट देगा। आइए दोस्तों, हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पर कितने कुछ plant को, जो बेबी plant है उसको निकाल करके आपको दिखा रहे हैं। इसका जड़ जो है पूरा अच्छा तरह से आया है और यह बहुत ही अच्छा लगेगा। हमारा जो जो भी गमला है इसके अंदर हम इसको आप देखिए, जड़ देखिए, इसका जड़ बहुत ही अच्छा हुआ। तो कोई भी plant को लगने के लिए ये जड़ जो है जितना है बहुत ही काफ़ी है। दोस्तों, हम आपको दिखा रहे हैं मिट्टी हम रेडी किए हैं, तो मिट्टी लिए हैं साठ परसेंट, तीस परसेंट हम यहाँ पर कंपोस्ट लिए और दस परसेंट बालू लिए। दोस्तों, कोई भी बेबी plant है उसको लगाने के लिए आपको मिट्टी सूखा होना चाहिए। मिट्टी यदि आप गीला मिट्टी दे रहे हैं तो उस plant को लगने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, उसका जड़ खराब होने का संभावना रहता है। तो इस वजह से सूखा मिट्टी में यदि आप लगा रहे हैं तो आपका plant बिल्कुल सही होगा।
तो दोस्तों इसके अंदर हम थोड़ा फंगीसाइड दिए, क्योंकि बरसात के मौसम में plant के अंदर में फंगस लगने का थोड़ा ये रहता है, ख़तरा रहता है। तो आपके पास यदि फंगीसाइड है तो थोड़ा सा फंगीसाइड दे दीजिए, नहीं तो यदि नीम का खली वगैरह है तो थोड़ा नीम का खली आप दे सकते हैं, पचास से साठ ग्राम। और यहाँ आप जड़ देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर बहुत ही अच्छा जड़ हुआ है। और होता क्या, जब इसका ब्रांच जब बड़ा रहता है तो वो बड़े ब्रांच को थोड़ा ऊपर से हल्का कट कर देने पड़ता है, नहीं तो आप यदि कटिंग लगा रहे हैं, खूब ज़्यादा बड़ा ब्रांच है, वो थोड़ा हवा होगा, हिलेगा डुलेगा तो आपको उसको जड़ आने में प्रॉब्लम होगा और सही तरीके से नहीं आएगा। और आप क्या करेंगे, हम जो कटिंग किए थे उसमें तो इसका जो ऊपर का जो ब्रांच है उसको हम कट कर दिए थे, क्योंकि थोड़ा छोटा कर दिए थे। तो दोस्तों यह आसानी से लग गया। और अभी जैसे कोई नया नया जी कोई यदि plant है, उसका यदि ब्रांच मान लीजिए छोटा ही है तो उसको काट करने का दरकार नहीं पड़ता है। तो मेरा जो plant है वो बहुत ही बड़ा हो चुका था, हाइट बहुत ही ज़्यादा हो चुका था। तो आप जो देखें वही वाला plant है। तो दोस्तों इस तरीके से इसको मिडिल में रखना है। आप देखिएगा, इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि आपका plant जो है, ये जो जड़ होता है बहुत ही नरम होता है, इसके ऊपर खूब ज़्यादा भी प्रेशर नहीं देना, हल्का हाथ से इसको मिट्टी दे करके इसको आपको लगाने रहता है। लग गया तो लगने के बाद यदि आपके एरिया में यदि बारिश हो रहा है, कोई सनलाइट नहीं हो रहा है, छावा छावा है, मतलब छाया जगह है, तो आप उस समय इसको बाहर में ही रख सकते हैं। नहीं तो यदि आपके पास सीड है, यदि सनलाइट ज़्यादा हो रहा है तो कम से कम इसको आठ दिन के लिए इसको लगा करके आप अपने शेड एरिया में रखिए, या कोई बहुत बड़ा पौधा है तो उसके नीचे में रखिए। तो होगा क्या, यह आठ दिन के अंदर में मिट्टी के अंदर में जो जड़ है अपना पूरा पकड़ बना लेगा। उसके बाद देखिएगा plant जो है green हो जाएगा। पहले कोई भी plant लगाने के बाद इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा हल्का पत्ता मालूम हो जैसे सूखा सूखा लगेगा। लेकिन आप क्या करेंगे, यदि आप शेड एरिया में रखे हैं तो मिट्टी यदि सूखा सूखा मालूम हो रहा है तो हल्का जो वाटर कैन है, झरना पानी, उसको हल्का हल्का पानी हल्का दे दीजिए। और यदि मान लीजिए एरिया में पानी हो रहा है तो इसको शेड में रखने की ज़रूरत नहीं, इसको बाहर ही रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, plant आपका लग जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से अपने बेबी plant को आप लगा सकते हैं और आपका plant बहुत ही अच्छा ग्रो करेगा। देखेंगे इसको चार से छः महीने के अंदर में आपका ये plant है बड़ा पॉट के अंदर लगाने लायक हो जाएगा। तो दोस्तों हमको उम्मीद है आपको समझ में आ चुका होगा आप arelia plant, golden aralia plant किस तरीके से अपने घर पर ग्रो करेंगे। तो दोस्तों यहाँ देखिए, आप देख सकते हैं वाटर कैन जो हम आपको दिखा रहे हैं, इस तरीके का वाटर कैन होना चाहिए। डायरेक्ट मशीन द्वारा बहुत लोग दे देते हैं तो मिट्टी जो है बच्चा plant है उखड़ जाएगा। तो दोस्तों इसका जो मदर plant है ये वाला है, आप देख सकते हैं। तो इसी के द्वारा ये सब बनाया गया plant. तो आप भी अपने घर पर plant बना सकते हैं दोस्तों।